हेलो फ्रेंड्स, आज के हम इस वीडियो में देखेंगे कि ये जो C5 का एरर जो स्प्लिट एसी में आता है वो क्यों आता है और हम उसको कैसे ठीक कर सकते हैं। तो बहुत बार आपने देखा होगा कि ये जो स्प्लिट एसी में C5 का एरर जो है वो डिस्प्ले होता है और ये जो एरर है ये आपकी जानकारी के लिए ये जंपर मल फंक्शन यानी कि जंपर में अगर कोई खराबी हो तो उसकी वजह से ये एरर आता है। क्योंकि कई बार हम जब ये जो पीसीबी जो है इंडोर का वो रिप्लेस करते हैं तो कई बार उसमें ये जंपर लगा हुआ नहीं आता है। ये जो यहाँ पे पिंक कलर का, रेड कलर का जो आपको एक जंपर दिखाई दे रहा है, ये जो जंपर है ये दो पेयर को शॉर्ट करता है। और इस जंपर में अगर कभी कोई खराबी आ जाए, ये जंपर ठीक से ना लगा हो या नया पीसीबी आप बदली करते हैं तो उसमें अगर ये जंपर नहीं लगा हुआ है तो आपको पुराने पीसीबी से निकाल कर ये जंपर उसमें लगाना है। तो ये C5 का जो एरर है जब भी आता है तो आप ये जो यहाँ पे लाल से ब्राउन से रंग का जो यहाँ पे जंपर लगा हुआ है, जो जैसा कि यहाँ दिखाया जा रहा है, इस जंपर को आप निकाल कर दोबारा लगाइए। तो अगर ये उससे ठीक हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो हमारे पास एक और भी इसका साधन है। हमें ये जो दो जो पेयर होते हैं इसके अंदर जो पिन के, इसमें पांच पेयर का ये जंपर होता है। और जैसा यहाँ पे आपको वीडियो में दिखा रहे हैं, एक नंबर वाले और चार नंबर वाले जो पेयर हैं उनको आपस में हमें शॉर्ट करना है, यानी कि एक नंबर वाली पिन को एक नंबर वाली पिन के साथ में और चार नंबर वाली पिन को चार नंबर वाली पिन के साथ में शॉर्ट करना है। और अगर हम ये मैनुअली शॉर्ट कर देते हैं तो ये प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। और अगर हमारे पास जंपर नया रहता है तो हम दूसरा जंपर लगाकर भी हम इसको ठीक कर सकते हैं। तो ये बहुत सिंपल है। इस तरह से हम ये जो C5 वाला जो जंपर मल फंक्शन का एरर है इसको हम रिपेयर कर सकते हैं। उम्मीद है आपको इस वीडियो से ये C5 का एरर जो है उसको रिपेयर करने में, ठीक करने में मदद मिलेगी। और जानकारी के लिए आप कमेंट लिख सकते हैं। और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप उसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, इससे आप मेरे आने वाले वीडियोस की इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी। धन्यवाद।